नमस्कार मित्रों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Swara Unacademy classes पर। जैसा कि आप देख रहे हैं कि ये बीओ का पेपर है और इसके ANSWER KEY चलते हैं फटाफट सॉल्व बताते हैं आपको आंसर्स इसके। तो इसमें पहला क्वेश्चन का फर्स्ट ही पार्ट सॉल्व है, यानी ए सही है इसका। दूसरे का आप देखते हैं, दूसरे में आपका जो है डी सही है, क्योंकि शिक्षा का अधिकार आपको सभी को पता है ये इस तरीके से। और तीसरे का अगर आप देखें, तीसरे का फर्स्ट पार्ट आपका सही है, यानी क्वेश्चन नंबर वन है। और चौथे में केंद्र और राज्य दोनों, अ, कानून बना सकते हैं। और ये जो पांचवा क्वेश्चन होता है इसमें सी पार्ट आपका सही है। इस प्रकार चल बढ़ते हैं आगे की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर जो आपका, अ, फिफ्थ है, क्वेश्चन नंबर जो सिक्स है, उस क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर आपके लिए बी होगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स के लिए आंसर आपके लिए बी है, यानी यहाँ पर बी ऑप्शन सही होगा। बढ़ते हैं आगे, तो यहाँ क्वेश्चन नंबर सेवन के लिए सी सही है, यानी अट्ठाईस सही है। फिर अगले आठ वाले में बी सही है, इसमें यहाँ पर बी सही है। इसी प्रकार आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नौ। क्वेश्चन नंबर नौ में आपने सॉल्व कर लिया होगा। क्वेश्चन नंबर इसका आंसर जो सही है वो है आंसर डी, यानी यहाँ पर डी सही है। और अगले वाले में दसवें वाले में बी सही है, यानी ये तेरह होगा इसका। और ग्यारह वाले में सी सही है, ग्यारह वाले में सी है। और बारह वाले में क्वेश्चन नंबर बारह का आंसर कनेरू हम्पी है, यानी ए सही है इसका। इसका जो पार्ट है वो ए सही है। इस प्रकार ए इसका सही हो जाएगा बारह का। अगले बढ़ आगे बढ़ते हैं, देखिए आगे वाले में सतत विकास लक्ष्य में पहले की तरह ही इस बार भी केरल यानी डी है, इसका आंसर ऑप्शन जो है वो डी होगा। और इसका सी होगा चौ-, चौदहवां का, यानी मेडागास्कर होगा। और जी ट्वेंटी यानी स-, सऊदी अरब, यानी सी होगा इसका भी। आगे बढ़ते हैं, इसमें इसका ऑप्शन डी होगा, इसका ऑप्शन डी होगा। सेवनटीन क्वेश्चन नंबर पे आ जाइए। सेवनटीन क्वेश्चन नंबर पर जब आप आएंगे तो आप देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सेवनटीन आपको मिलेगा, इसको पढ़ लीजिए आप, देखिए कि क्या मिलता है इसका। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन पे, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन जो आपका है एक भारतीय भूगर्भ में, तो इसका ऑप्शन जो आपको मिलेगा वो डी मिलेगा, इसका ऑप्शन डी होगा। इसके बाद आ जाइए आप अट-, क्वेश्चन नंबर अट्ठारह पे। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह जनसंख्या के हिसाब से और क्षेत्रफल के हिसाब से दूस-, तीसरा स्थान, तो ये डी हो जाएगा, महाराष्ट्र है इसका। अगले वाले ऑप्शन में आ जाइए, देखिए अगले वाले ऑप्शन में आज जो आ जाएंगे तो अगले वाले ऑप्शन में जो क्वेश्चन नंबर आपका 19 है, क्वेश्चन नंबर 19 यानी जो थारू जनजाति है उत्तर प्रदेश में पाई जाती है, आप जानते हैं थारू जनजाति जो है वो उत्तर प्रदेश में पाई जाती है। तो इसके हिसाब से ऑप्शन आपका जो हो जाए यानी तीसरे का, तीसरे का जो है 1 हो जाएगा और तीसरे का जब 1 होगा तो उसी हिसाब से आप मिलाएंगे तो आपको यहाँ ऑप्शन बी मिल जाएगा, ऑप्शन बी हो जाएगा क्योंकि जारवा का फोर्थ होता है और फोर्थ सिर्फ इसमें है। इस प्रकार ये चीज़ हो गई। अब क्वेश्चन नंबर 20 की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 20 में आप देखेंगे कि क्वेश्चन नंबर 20 में आपका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, यहाँ पर ये सी सही हो जाएगा। फिर उसके बाद क्वेश्चन नंबर 21, क्वेश्चन नंबर 21 आप देखेंगे तो क्वेश्चन नंबर 21 में आपका पार्ट बी सही हो जाएगा, केवल 2। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 22 है तो इसमें हरियाणा है, क्वेश्चन नंबर सी, इसका ऑप्शन सी सही है। Third twenty three, question number 23 ये सी है पार्ट, यानी क्वेश्चन नंबर आंसर इसका सी होगा थर्ड 23 का। अब इसके बाद आ जाइए, इसमें आपका 24 यानी मैग्नीज होगा, यानी क्वेश्चन ऑप्शन नंबर इसका डी सही होगा। इसके बाद कुछ अम्लीय यानी ऑप्शन नंबर सी सही होगा। मधुमेह, इसका मधुमेह आएगा, इसमें भी ऑप्शन नंबर सी सही होगा। इसके बाद आप आ जाइए कि मौलिक कर्तव्य की बात, तो मौलिक कर्तव्य में केवल 2 नहीं होगा, यानी ये वाला ऑप्शन नहीं होगा, 1 3 और 4 होगा, तो 1 3 4 इसमें डी में मिलता है, तो ये ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा इस जगह पर। फिर आ जाइए इसमें ऑप्शन जो है हमारा क्वेश्चन नंबर जो 28 है, क्वेश्चन नंबर 28 में आप देखेंगे कि पढ़िए आप क्वेश्चन नंबर 28, तो भारत में मंत्रिपरिषद के संयुक्त मिलाने के लिए यानी संयुक्त रूप से लोकसभा और राज्यसभा दोनों के प्रति उत्तरदायी है, तो इसका ऑप्शन नंबर डी यानी पहला वाला जो है गलत हो जाता है, यानी ये ऑप्शन नंबर डी सही इसका हो जाएगा। फिर उसके बाद आ जाइए पंचायती राज, तो पंचायती राज में क्या है कि पंचायती राज में आप देखेंगे ऑप्शन नंबर जो है वो सी सही हो जाएगा। इस प्रकार 29 क्वेश्चंस सॉल्व हो जाते हैं। अब मिलते हैं थर्टीथ क्वेश्चन में। थर्टीथ क्वेश्चन का इसका बी पार्ट सही होगा, यानी बी पार्ट सही हो जाएगा। फिर इसके बाद आ जाइए 31 में। 31 में आप देखेंगे तो 31 थर्टी वन क्वेश्चन में कि एक बढ़ई छः घंटों में कुर्सियाँ बनाता है तो यहाँ सेवेंटी थ्री आ जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। इसमें क्यू आर एस यू यानी इसका भी ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अब आगे बढ़ते हैं थर्टी नाइन थर्टी थ्री में, तो थर्टी थ्री में यहाँ आपको मिल जाएगा बृहस्पतिवार, यानी बी इसका पार्ट सही होगा। इसमें ट्वेंटी सेवन आ जाता है, यानी इसका भी बी पार्ट सही होगा। अगले वाला थर्टी फाइव में देखिए, थर्टी फाइव में आप ऑप्शन नंबर आपका डी सही है, यानी ये पैंतीस इसका आंसर आएगा। थर्टी सिक्स में इसमें दो आएगा, यानी इसका ए पार्ट सही होगा। अगले वाले में सैंतीस वाले में आ जाइए, सैंतीस वाले में आपका सी पार्ट सही होगा, यानी ये फिफ्टी डिग्री आएगा इसका। अगले वाले में एट्टी फोर आएगा, यानी इसका बी पार्ट सही होगा। इसके बाद आप अगले वाले में आ जाइए, देखिए जहाँ देश के बड़े राज्यों समूहों में राज्य का ट्वेंटी नाइन और सूचकांक जो है वो आपका क्या आ जाएगा ए, यानी यहाँ केरल होगा। इसके बाद इसका बी पार्ट सही हो जाएगा, यहाँ पर बी पार्ट सही हो जाएगा। पाँच ट्रिलियन की बात करेंगे तो ये सी पार्ट सही हो जाएगा इसका। फिर उसके बाद आइए इसका जो ऑप्शन सही है वो डी है, यानी फोर्टी टू का ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। अब इसके बाद एक क्वेश्चन आता है फोर्टी थ्री का, तो फोर्टी थ्री में आप देखेंगे तो फोर्टी थ्री में पढ़िए कि जो कालक्रम के अनुसार इसमें व्यवस्थित करना है, तो कालक्रम के अनुसार व्यवस्थित करेंगे तो इसका ऑप्शन नंबर जो है ए सही हो जाता है, यानी ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही हो जाएगा। इसके बाद आप यहाँ देखिए कि चंद्रगुप्त की रानी का नाम कुमार देवी है, यानी ए का तीन सही हो जाएगा, यानी इसका भी ए पार्ट सही हो जाएगा। इस प्रकार ए पार्ट इसका सही होगा। अगले वाले ऑप्शंस में चलते हैं, यहाँ समाचार पत्र और जो है, है तो समाचार पत्र में जो जिन्ना का समाचार पत्र है वो नहीं है, यानी यहाँ आप देखेंगे जिन्ना वाला समाचार पत्र यानी सी इसका पार्ट सही होगा। फिर उसके बाद आ जाइए अगले वाले में, इसका भी ए पार्ट सही होगा। आप इस प्रकार 46 का देख सकते हैं, ए पार्ट सही होगा। फिर उसके बाद 47, 47 में आप देखिए तो 47 में आपको ए पार्ट सही मिलेगा, ए पार्ट सही हो जाएगा इस प्रकार। उसके बाद नीचे दिए गए क्वेश्चन 48, 48 में आर्य समाज में जो आएगा ऑप्शन, ये ऑप्शन नंबर बी सही होगा। इस प्रकार हम क्वेश्चंस को फटाफट सॉल्व करते चलें, आप मिलाते चलिए अपने पेपर में, ये कहीं ना कहीं ज़रूर दिए होंगे। लाला लाजपत राय के बारे में है, तो ये क्वेश्चन नंबर इसका पार्ट ए सही है, इसमें ऑप्शन ए आपको सही मिल जाएगा। फिर विलय का सिद्धांत कि कौन सा जो है राज्य पहले विलय हुआ, कौन सा किसके बाद, इसमें सी पार्ट आपका सही है। अगले वाले में आ जाइए गन्ना के बारे में 51, तो यहाँ 51 में आपका पार्ट जो है ए सही है, आर्थिक मामलों की कमेटी जो है इसे मंजूरी करती है। अब इसके बाद आ जाइए सूरजमुखी, इसका पार्ट जो है, इसका पार्ट आपको सी हो जाएगा, यानी इसका पार्ट सी सॉल्व सही ऑप्शन होगा 52 का। अब इसके बाद 53, 53 में आपको सी पार्ट ही सही इसमें भी है, यानी 53 का भी सी पार्ट होगा। अगले वाले में आप देखिए 54, 54 में वह वस्तु जो सेवा और मूल्यों के लिए है, इसमें भी पार्ट सी आपका एक और तीन सही होगा। इसके बाद आ जाइए बिजनेस प्रोसेसिंग आउटसोर्सिंग में जो है सबसे बड़ा होगा, तो ये नोएडा है, यानी इसका डी पार्ट सही है, इसका डी पार्ट सही होगा। फिर उसके बाद आ जाइए यहाँ पर, तो यहाँ ये बी पार्ट सही होगा इसका 56 का, बुंदेलखंड। फिर उसके बाद आ जाइए नीचे कन्नौज, और यहाँ, यहाँ जो है कन्नौज, यहाँ आप देख सकते हैं कि प्रतापगढ़ में आंवला होता है, ये चीज़ें हैं। तो यहाँ चित्रकूट चीनी का मिट्टी, यानी यहाँ पर बी पार्ट सही होगा। इसके बाद आ, ये जो जनजातियाँ दी हैं ये सोनभद्र में पाई जाती हैं, यानी इसका पार्ट सी सही होगा। फिर उसके बाद आप नीचे देख लीजिए, आपको नीचे मिलेगा यहाँ पर, ये आपका हो गया। और यहाँ अब इसके बाद है 59 में फॉस्फेटिक जैव उर्वरक, तो इसमें जो आपका सही ऑप्शन होगा वो राइजोबियम होगा, यानी ए पार्ट इसका सही होगा। अब आते हैं 60 वाले पे, 60 वाले पे आप देखिए 60 वाले में आंसर जो आपका होगा इसका भी आपको सी पार्ट सही मिल जाएगा, यहाँ सी पार्ट सही होगा इसका। उसके बाद आप देख सकते हैं ये इस प्रकार 61 में, 61 में आप देखिए 61 में जो आपको मिलेगा ऑप्शन, 61 का ऑप्शन सी सही है, 61 का ऑप्शन सी है। उसके बाद 62, 62 में आप देखिए स्वच्छ भारत, इसका पार्ट सिक्स सी यानी दोनों होंगे, इस प्रकार ये दोनों हो जाएंगे। अगले वाले में झरिया हो जाएगा, यानी इसका बी पार्ट हो जाएगा सबसे प्रदूषित। फिर यहाँ पर आएगा जो है चौंसठवां, चौंसठवें सवाल में आप देख सकते हैं कि काठमांडू नेपाल, यानी इसका पार्ट बी, केवल बी वाला पार्ट सही होगा। अगले वाले में आ जाइए, यहाँ पर पेरिस किसने आपको जो ऑप्शन मिलेगा वो ऑप्शन नंबर सी सही होगा, इसका ये ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। इस प्रकार 62 आप देखेंगे तो यहाँ पर डी सही है, 66 में आपको डी सही मिलेगा। फिर इसमें है विश्व के अधिकांश मरुस्थल, तो इसमें ऑप्शन आपको ए सही मिलेगा, यानी इसका ऑप्शन ए सही हो जाएगा। फिर उसके बाद आ जाइए आप 68 वाले में, तो 68 वाले में जब आप आएंगे 68 में 68 का जो ऑप्शन आपको है इसका आंसर आपको जो मिलेगा वो आंसर इसका बी पार्ट होगा, इसका आंसर बी पार्ट होगा। आप देख सकते हैं। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 69 है आपका। 69 में आप देखेंगे कि ग्रीस में कैटरीना साकेला रूपालू को देश के इतिहास में जो चीज़ें बताई गई हैं इसका आप आंसर देख सकते हैं कि नीचे आंसर्स इसके दिए गए हैं और इसके आंसर्स में आप पढ़िए कि ग्रीस कैटरीना पहली राष्ट्रपति के रूप में हैं, तो इसकी जो इसका आंसर है, इसका आंसर आपको जो मिलेगा, इसका आंसर आपको है आपके पास, इसमें आपको इसका सी पार्ट सही है, यानी इसका आपको सी पार्ट सही मिलेगा, ये सी पार्ट है। इसके बाद आप देख लीजिए अगला जो क्वेश्चन है आपका है, अगले पार्ट में आपको ए पार्ट इसका 70 क्वेश्चन नंबर का ए पार्ट इसका सही है। अगले वाले में आ जाइए, अगले वाले में आप आपका 100 मीटर आएगा, 100 मीटर यानी इसका बी पार्ट सही हो जाएगा। फिर उसके बाद 20% का लाभ आएगा, यानी इसका डी पार्ट सही हो जाएगा। फिर यहाँ भी डी पार्ट ही इसका होगा, 8000 आएगा। फिर 74 वाले में आ जाइए, जीडीपी इसकी बात करते हैं तो जीडीपी 3.3 यानी इसका ए पार्ट सही हो जाएगा।
इसका ए पार्ट सही हो जाएगा। अगले वाले में गुजरात, इसका भी ए पार्ट सही हो जाएगा। 75 क्वेश्चन सॉल्व हो जाते हैं इसी के साथ। अब आते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो अगला क्वेश्चन जो हमारा 76 है उसकी बाद उसकी तरफ देख, इसमें आपको जो मिलेगा 73 में, 76 में इसका ए पार्ट सही होगा, इसका ए पार्ट सही होगा। फिर अगले वाले में आ जाइए 77 में, 77 में आपका डी पार्ट सही होगा, यानी सभी सही हैं इसके, डी पार्ट सही आएगा। फिर उसके वाले में आ जाइए रामायण, यानी सी पार्ट आपका सही होगा, 78 में आ जाएगा। फिर उसके बाद ये रजत है, यानी इसका बी पार्ट सही होगा, इसमें रजत आ जाएगा। फिर उसके बाद आप आ जाइए इसमें सी पार्ट आपका अगले वाले में, अगले वाले में सी पार्ट सही होगा 80 क्वेश्चंस में। फिर उसके बाद आप जाइए, आ जाइए 81 वाले में। 81 में आप सभी जानते हैं तो बहुत फेमस ही है ये, इसका बी पार्ट सही होगा। इस प्रकार आप देख चुके होंगे कि इसका 81 तक हमने क्वेश्चन सॉल्व कर लिए हैं, 81 क्वेश्चन नंबर तक हमने सॉल्व कर लिए हैं। अब अगले वाले में जाते हैं। यहाँ देखिए 82 में क्या है, महात्मा गांधी, ये भी एक फेमस सवाल है, इसका डी पार्ट सही है। इसमें कौन नहीं था, तो वो खुदीराम नहीं थे, यानी इसका डी पार्ट सही हो जाएगा। फिर उसके बाद आ जाइए तो यहाँ पर कौन सुमेलित नहीं है, चौरासी का, चौरासी में सी वाला पार्ट सुमेलित नहीं है। फिर उसके बाद ये स्टेटमेंट किसका है, तो स्टेटमेंट देख लीजिए, स्टेटमेंट ये डी है, यानी एनी बेसेंट ने इसमें कहा था। उसके में कि गांठ गठन जो होता है फसलों में दलहनी में, तो ये नाइट्रोजन होता है, यानी इसका ए पार्ट सही है। इसका आंसर आप निकालेंगे तो इसका बी पार्ट निकल कर आएगा। 88 वाले में चूना और धान की फसल, यानी 1 और 3, आप देख लीजिए एक इसमें जो पार्ट आएगा यानी चूना और एक क्या है, इसमें तीनों चीज़ें इसमें आ रही हैं। आप देख सकते हैं कि 88 जो है हमारा किसका प्रयोग करते हैं, तो इसमें 1 और 2 सही है, यानी 1 और 2 यानी ए पार्ट इसका सही होगा। फिर फॉर्चून इंडिया के तहत जो है इसमें ए पार्ट इसका इंडियन ऑयल सही है, यानी 89 क्वेश्चन तक हमारे सॉल्व हो जा रहे हैं। जल्दी जल्दी से फटाफट कम समय में ही इसको सॉल्व कर लेते हैं। ये इसका डी पार्ट आएगा। इसमें हमारा जो है भारतीय दलहन, ये हमारा कानपुर है, यानी ये सी पार्ट आएगा। उसके बाद ये संतरे का उत्पादन सी पार्ट यानी सहारनपुर में होता है। फिर आ जाइए आप अगले वाले पार्ट्स में, तो अगले वाले पार्ट्स में भी आप देखेंगे 93 में सी पार्ट इसका सही है, सी पार्ट इसमें भी आपको सही मिल जाएगा। अगले और फटा से फटाफट आ जाइए फटाफट, इसमें देखिए अगले वाले पार्ट्स में 94 क्वेश्चन नंबर है, इसमें 94 क्वेश्चन नंबर में यह देश सर्वाधिक दूध उत्पादन करता है, यानी ये नहीं देश में, तो ये सबसे ज़्यादा नहीं करता है, तो यानी पहला वाला ऑप्शन गलत हो जाता है, बाकी सही है, तो यानी इसका सी पार्ट सही हो जाएगा, यानी इसका सी पार्ट सही हो जाएगा। फिर अगले वाले में ए पार्ट है, इसका ए पार्ट इसका सही हो जाएगा, 95 का ए पार्ट सही हो जाएगा। अब 96 में आ जाते हैं, तो 96 में आप देखिए 96 पार्ट का ए पार्ट सही होगा, 96 का ए पार्ट सही होगा। फिर उसके बाद 97 में आ जाइए, तो 97 में भी ए पार्ट आपका सही है, 97 में भी ए पार्ट आपका सही है। अगले वाले में आइए, अगले वाले में राइटर्स बिल्डर है, बिल्डिंग है, ये डी पार्ट आपका सही है। फिर उसके बाद कांगो लोकतंत्र, यानी इसमें सी पार्ट सही है। 99 हो गए, 100 क्वेश्चन नंबर, इसमें नाइजर सही है, यानी ए पार्ट सही है इसमें। अगले वाले में जो है ए पार्ट इसमें भी सही है 101 में। फिर उसके बाद आ जाइए यू ए यू एस ए, यानी इसका डी पार्ट सही है। इस प्रकार आप देख रहे हैं कि ये सवाल आप जल्दी जल्दी लगाते रहिए। फिर इसके बाद इसके सवाल आता है आपका 103, इसका सी पार्ट आपका सही है। फिर उसके बाद ये ग्लासगो है, इसमें ए पार्ट सही है। फिर ये कैस्पियन सागर है, इसमें सी पार्ट सही है। अब आ जाइए 106 पे, तो 106 पे जब आप लगाएंगे तो 106 पे आपका ए पार्ट सही है, इसमें जो मैच करेगा वो ए पार्ट मैच कर जाएगा। इस प्रकार आप अगले आगे वाले क्वेश्चंस में आ जाइए। यहाँ जो है ये जम्मू एंड कश्मीर यानी सी पार्ट है, ये सी पार्ट है इसमें, और ये किर्गिज बुशमैन और एन इस वाले में जब आप आएंगे तो इसका जो है डी पार्ट सही है, यानी 108 का डी पार्ट आपको सही मिलेगा। अब इसके बाद यहाँ 101 में आएंगे तो इसमें आपको डी पार्ट सही मिलता है, यानी ये डी पार्ट सही होगा, इसका ये बी पार्ट सही होगा।
अब आ जाइए one hundred one, one hundred eleven में, तो 111 में आपको डी पार्ट जो है सुमेलित नहीं करता। फिर उसके बाद 112 में आप आएंगे तो इसमें ए पार्ट सही है, ए पार्ट सही है। फिर उसके बाद यहाँ आपको कड़प्पा मिलेगा, यानी इसका बी पार्ट सही होगा। अगले वाले क्वेश्चन में आ जाइए, सेल्वा यानी चौड़ी पत्ती सदाबहार होंगे, यानी ए पार्ट इसका सही होगा, इसमें बी पार्ट यानी प्रयागराज होगा। अगले वाले में आ जाइए 1986, यानी इसका बी पार्ट सही होगा, इसका डी पार्ट सही होगा। अब 118 पे आ जाइए, 118 पे आप पढ़िए तो 118 पे आपको सी पार्ट जो है मैच करता हुआ नज़र आएगा। फिर उसके बाद आप आ जाइए माइकोराइजा में जो है इसमें आपको सी पार्ट सही मिलेगा, सी पार्ट सही मिल जाएगा। इसी प्रकार ये आप डी वाले में आ जाइए तो जो 120 यानी लास्ट क्वेश्चन जो हमारा है उसमें आपको ये नहीं मिलेगा, यानी के जल में नहीं होती है, तो यानी इसका ऑप्शन डी हो जाएगा। तो इस प्रकार पूरा पेपर हमने सॉल्व कर लिया कि कौन सा किसमें ऑप्शन सही है। और आप इसे वीडियो अच्छा लगा आपको, अगर ANSWER KEY अच्छी लगी तो आप लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और इसी तरह रोचक उत्तर और चीज़ों से आप परिचित होते रहेंगे। इसी के साथ धन्यवाद, शुभकामनाएं। आप सभी को नंबर कितने आए, कौन सेलेक्ट हो रहा है बॉक्स में। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।